तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gautam online study में। तो आज आपके लिए हम लेके आए हैं Sunday special video current affair का 40 प्लस महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो इससे पहले आपको हम एक जानकारी देना चाहते हैं। वो जानकारी ये है कि अब आप हमें unacademy लर्निंग ऐप में भी फॉलो कर सकते हैं, जहां आपके लिए M P M P G K start किया गया है, साथ में स्टैटिक जी के के लेसन्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं, ठीक है, रेगुलर बेसिस पे। साथ में CRENT AFFAIRS की भी सीरीज स्टार्ट की गई है वहाँ दिसंबर मंथ की, तो आप ज़रूर फॉलो करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दी जाएगी। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है कि भारत और जिस देश के बीच आर्थिक समृद्धि को बढ़ावा देने और समुद्री इलाके में सकारात्मक माहौल सुनिश्चित करने के लिए दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच संयुक्त युद्धाभ्यास I N R N Konkan 2018 Goa में 29 नवंबर 2018 को शुरू हुआ है। तो भारत और किस देश के बीच हुआ है? तो भारत और ब्रिटेन। भारत और ब्रिटेन के बीच यह युद्धाभ्यास शुरू हो गया है, ठीक है, गोवा में, I N R N Konkan 2018। फिर देखते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है आपके केंद्रीय विद्युत तथा नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने 29 नवंबर 2018 को घोषणा किए गए सौभाग्य योजना के अंतर्गत जितने राज्यों ने 100% घरों में विद्युतीकरण का लक्ष्य हासिल किया है। तो कितने राज्यों ने किया है 100% घरों में विद्युतीकरण का लक्ष्य हासिल? तो वो राज्य हैं आठ, आठ राज्यों ने किया है, ठीक है। फिर देखते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है आपके सलोम जुराबिश्विली। सलोम जुराबिश्विली आम चुनावों में 59.6% वोट पाने के साथ किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई हैं? तो जॉर्जिया। जॉर्जिया की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई हैं सलोम जुराबिश्विली आम चुनावों में 59.6% वोट पाने के साथ। नेक्स्ट देखते हैं, भारत ने जिस देश के साथ मछली भोजन और तेल तेल के निर्यात के लिए स्वच्छता और निरीक्षण आवश्यकताओं पर एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किया है, तो वो कौन सा देश है? भारत और चीन। भारत और चीन ने मछली भोजन और तेल के निर्यात के लिए स्वच्छता और निरीक्षण आवश्यकताओं पर एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किया है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत और जिस देश की वायुसेना के बीच कोप इंडिया 2019 हवाई युद्धाभ्यास का आयोजन पश्चिम बंगाल में 3 दिसंबर से 14 दिसंबर के दौरान किया जाएगा। तो भारत और कौन सा देश है जिसकी वायुसेना के बीच है कोप इंडिया 2019 हवाई युद्धाभ्यास का आयोजन किया जा रहा है पश्चिम बंगाल में? तो भारत और अमेरिका, ठीक है, भारत और अमेरिका के बीच किया जा रहा है। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार द्वारा स्कूलों में 22 22 भाषाएं सिखाने के लिए आरंभ की गई परियोजना है कौन सी? भाषा संगम। भाषा संगम परियोजना है।
जिसके अंतर्गत 22 भाषाएँ सिखाने के लिए आरंभ की गई योजना है, ठीक है, परियोजना स्कूलों में। नेक्स्ट है, वह देश जिसकी एक प्राइवेट कंपनी ने पूरी दुनिया में मुफ्त वाईफाई देने के लिए, पूरी दुनिया में मुफ्त वाईफाई देने के लिए 272 सैटेलाइट लॉन्च करने की घोषणा की है। तो वह देश कौन सा है? चीन। चीन देश है जिसकी एक प्राइवेट कंपनी ने यह मुफ्त वाईफाई देने के लिए 272 सैटेलाइट लॉन्च करने की घोषणा की है। नेक्स्ट है, वह अफ्रीकी देश जिसमें वो इबोला के ताज़ा प्रकोप को विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने इतिहास में दूसरा सबसे बड़ा इबोला प्रकोप बताया है। तो कौन सा अफ्रीकी देश है? कांगो। कांगो वह अफ्रीकी देश है जिसमें इबोला के ताज़ा प्रकोप को इतिहास में दूसरा सबसे बड़ा इबोला प्रकोप बताया है, ठीक है, कांगो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लास्ट तक जरूर देखें और शेयर करें प्लीज़, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें। नेक्स्ट है, यूनिवर्सिटी अनुदान आयोग ने यह संघ स्थापित किया जो गैर विज्ञान विषयों में विश्वसनीय गुणवत्ता पत्रिकाओं की एक नई सूची तैयार करेगा। तो कौन सा है वह? अकादमिक और अनुसंधान नैतिकता के कंसोर्टियम केयर, ठीक है। तो ये है यूनिवर्सिटी अनुदान आयोग ने एक संघ स्थापित किया है। नेक्स्ट है, वह स्थान जहां राष्ट्रपति ने दूसरे अंतर्राष्ट्रीय अंबेडकर सम्मेलन का उद्घाटन किया है, तो कौन सा स्थान है? नई दिल्ली। नई दिल्ली में किया है दूसरे अंतर्राष्ट्रीय अंबेडकर सम्मेलन का उद्घाटन, जो कि आपके संविधान दिवस जो आपके छब्बीस छब्बीस नवंबर को मनाया गया उसी के उद्देश्य से, ठीक है, उसी के उपलक्ष्य में ये सेकंड, सेकंड जो आपका इंटरनेशनल अंबेडकर कॉन्क्लेव हुआ है आपके नई दिल्ली में हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने हाल ही में जिसे राष्ट्रीय कौशल विकास कॉरपोरेशन का चेयरमैन नियुक्त किया है, कौन है? अनिल मणिभाई नाइक। अनिल मणिभाई नाइक है केंद्र सरकार ने हाल ही में जिसे N C N S D C, N S D C का चेयरमैन नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो अरविंद सक्सेना। अरविंद सक्सेना को नियुक्त किया गया है संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी का chairman, union public service commission का। नेक्स्ट है, जिस राज्य में 28 नवंबर 2018 को सर्वप्रथम 112 एकल आपातकालीन नंबर लॉन्च किया गया है, कौन सा राज्य है? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में लॉन्च किया गया है एकल आपातकालीन नंबर, ठीक है। नेक्स्ट है, विप्रो के चेयरमैन कौन है? अजीम प्रेमजी। अज, अजीम प्रेमजी विप्रो के जो चेयरमैन है, हाल ही में किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो फ्रांस। फ्रांस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है विप्रो के चेयरमैन अजीम प्रेमजी को, ठीक है। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र विधानसभा में मराठा समुदाय को नौकरी, नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में कितने प्रतिशत आरक्षण देने का बिल एकमत से पारित हो गया है। तो कितने परसेंट आरक्षण देने का बिल पारित हो गया है एकमत से? 16 परसेंट आरक्षण देने के लिए, ठीक है, महाराष्ट्र विधानसभा में मराठा समुदाय को। नेक्स्ट है आईसीसी द्वारा 28 नवंबर 2018 को जारी की गई रैंकिंग में भारतीय ऑलराउंडर रविचंद्रन अश्विन ने टेस्ट गेंदबाजी रैंकिंग में यह स्थान हासिल किया है। तो कौन से स्थान पर है, किस नंबर पे? सेवन नंबर पे उनकी रैंकिंग में स्थान है, ठीक है, रविचंद्रन अश्विन का टेस्ट गेंदबाजी रैंकिंग में। नेक्स्ट है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव 2018 का समापन स्थल कहाँ है? तो गोवा में आपके भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव 2018 का समापन हुआ है। नेक्स्ट है वह फ़िल्म जिसे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव 2018 में स्वर्ण मयूर पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो कौन सी फ़िल्म है? डोनबस। डोनबस वह फ़िल्म है जिसे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव 2018 में स्वर्ण मयूर पुरस्कार प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है लॉजिक सी। लॉजिक से इंडिया 2019 का आयोजन किस स्थान पर किए जाने की घोषणा की गई है? तो नई दिल्ली। नई दिल्ली में की गई है लॉजिक्स इंडिया 2019 का आयोजन स्थल की घोषणा। नेक्स्ट है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO, Indian Space Research Organisation ने अपने polar satellite launch vehicle PSLV C forty three की मदद से 29 नवंबर 2018 को आठ देशों ने इतने सैटेलाइट लॉन्च किए। तो कितने सैटेलाइट लॉन्च किए हैं पीएसएलवी के द्वारा? इसरो ने थर्टी थर्टी सैटेलाइट लॉन्च किए हैं, ठीक है, P S L V C forty three की मदद से। नेक्स्ट है, हाल ही में नवीन प्रत्यक्ष कर कानून की टास्क फोर्स का कन्वीनर नियुक्त किया गया है। किसे नियुक्त किया गया है? अखिलेश रंजन। अखिलेश रंजन को नियुक्त किया गया है हाल ही में नवीन प्रत्यक्ष कर कानून की टास्क फोर्स का कन्वीनर, ठीक है। नेक्स्ट है, वह राज्य जिसने हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने ग्रीन यूनिवर्सिटी संशोधन बिल 2018 पारित किया है। तो कौन सा राज्य है? पश्चिम बंगाल वह राज्य है जिसने विधानसभा ने ग्रीन यूनिवर्सिटी संशोधन बिल 2018 पारित किया है। फिर देखते हैं नेक्स्ट, हाल ही में थ्री ईयर के कार्यकाल के लिए परमाणु ऊर्जा रेगुलेटरी बोर्ड का चेयरमैन नियुक्त किया गया है किसे? नागेश्वर राव गुंटूर। नागेश्वर राव गुंटूर को नियुक्त किया गया है हाल ही में थ्री ईयर के ड्यूरेशन जो उनका कार्यकाल रहेगा परमाणु ऊर्जा रेगुलेटरी बोर्ड के चेयरमैन के रूप में नागेश्वर राव गुंटूर को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है वह स्थान जहां जी ट्वेंटी सम्मेलन के आयोजन का उद्घाटन किया गया है, कौन सा स्थान है? ब्यूनस आयर्स। ब्यूनस आयर्स में जी ट्वेंटी सम्मेलन के आयोजन का उद्घाटन किया गया है। फिर नेक्स्ट है वह देश जिसमें मौजूद इंद्रधनुष इंद्रधनुषी पर्वत पर ट्वेल्व मंथ बारह महीनों तक के लिए खनन पर रोक लगा दी गई है, जो पर्यटकों के लिए यहाँ एक यहाँ एक प्रमुख स्थल है तो कौन सा? वह देश है पेरू। पेरू वह देश है जिसमें खनन पर रोक लगा दी गई है इंद्रधनुषी पर्वत पर, ठीक है, वन ईयर के लिए। नेक्स्ट है बार्कलेज। बार्कलेज की रिपोर्ट के अनुसार 2017-18 में फ्लिपकार्ट को पछाड़कर यह कंपनी पहली बार सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी बन गई है। तो कौन सी कंपनी है जिसने फ्लिपकार्ट को पीछे कर दिया है बार्कलेज की रिपोर्ट के अनुसार? तो अमेजॉन। अमेजॉन के सीईओ जो हैं जेफ बेजोस हैं, ये भी आप ध्यान में रखें। और इनकी जो कंपनी है अमेजॉन सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी बन गई है फ्लिपकार्ट को पछाड़ कर, ठीक है। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र ने आर्थिक और राजनीतिक संकट से जूझ रहे इस देश की खाद्य व अन्य क्षेत्रों में मदद के लिए करीब 65 करोड़ रुपए का आपातकालीन फंड जारी किया है। तो कौन सा है वह देश? वेनेजुएला। वेनेजुएला ने आपातकालीन फंड जारी किया है 65 करोड़ रुपए का संयुक्त राष्ट्र और आर्थिक राजनीतिक मदद से जूझ कर, ठीक है। फिर देखें नेक्स्ट है रक्षा उद्योग में आविष्कार और नए उत्पादों के विकास को प्रोत्साहित करने के लिए रक्षा मंत्री द्वारा आरंभ किया गया मिशन कौन सा है? तो रक्षा ज्ञान शक्ति। रक्षा ज्ञान शक्ति वह मिशन है जो आपके रक्षा उद्योग से रक्षा मंत्री द्वारा आरंभ किया गया मिशन है, ठीक है। वह फिर नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है कि वह कंपनी जिसे हाल ही में मिनी रत्न कंपनी का दर्जा प्रदान किया गया है, तो किसे प्रदान किया गया है हाल ही में मिनी रत्न कंपनी का दर्जा? तो N P C C, N P C C को प्रदान किया गया है मिनी रत्न कंपनी का दर्जा। नेक्स्ट है माय नेम इज़ लखन तथा लाल दुपट्टा मलमल का जैसे गीतों के गायक का नाम जिनका हाल ही में निधन हो गया है, तो कौन है? मोहम्मद अजीज़। मोहम्मद अजीज़ जो गायक हैं इन सॉन्ग के, माय नेम इज़ लखन और लाल दुपट्टा जैसे जो सॉन्ग है, गीत हैं, इनके जो गायक हैं मोहम्मद अजीज़, उनका निधन हो गया है हाल ही में, ठीक है। नेक्स्ट है भारत और जिस देश के बीच 26 नवंबर 2018 को दोहरे कालाधन से बचने के समझौते में संशोधन संशोधन पर हस्ताक्षर किए गए हैं, तो भारत और चीन। भारत और चीन के बीच यह समझौते पर संशोधन पर हस्ताक्षर किए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है वह देश जिसमें लेग लेग स्पिनर यासिर शाह, पूर्व भारतीय कप्तान अनिल कुंबले के बाद टेस्ट मैच में एक दिन में टेन विकेट झटकने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं। तो कहाँ के हैं, कौन सा देश है? पाकिस्तान। पाकिस्तान के हैं लेग स्पिनर यासिर शाह, जो कि दस विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं, ठीक है, टेस्ट मैच में अनिल कुंबले के बाद। नेक्स्ट है आईसीसी आईसीसी की ताज़ा जो टी ट्वेंटी गेंदबाजी रैंकिंग में ट्वेंटी पायदान की छलांग लगाकर भारतीय चाइनामैन स्पिनर कुलदीप यादव कितने नंबर पर पहुँच गए हैं? तो जो आईसीसी की ताज़ा जो टी ट्वेंटी रैंकिंग है उसमें तीसरे नंबर पर पहुँच गए हैं स्पिनर कुलदीप यादव। फिर देखते हैं नेक्स्ट, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सर्कुलर जारी कर जिस कक्षा के बच्चों को होमवर्क नहीं देने का निर्देश जारी किया है वह कक्षा एक व दो, एक व दो के बच्चों को होमवर्क नहीं देने का निर्देश जारी किया है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, ब्रिटेन के जितने पाउंड के नए नोट पर छपने के लिए नमित वैज्ञानिकों में दिवंगत भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु का नाम शामिल किया गया है। तो किसमें? 50 पाउंड 50 पाउंड के जो नए नोट है उसमें आपके नमित जो वैज्ञानिक में दिवंगत जो भारतीय वैज्ञानिक है जगदीश चंद्र बोस का नाम शामिल है, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने जिस शहर में देश के पहले hyper converged infrastructure HCI technology युक्त स्टेट डेटा सेंटर का उद्घाटन किया है तो कहाँ किया है? देहरादून में। देहरादून में किया है टेक्नोलॉजी युक्त स्टेट डेटा सेंटर का उद्घाटन, ठीक है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? तो त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री। फिर देखिए नेक्स्ट है, वह स्थान जिसके वैज्ञानिकों ने बिना प्रोपेलर अथवा जेट टरबाइन का हवाई जहाज निर्मित किया है तो किसने? Massachusetts Institute of Technology. Massachusetts Institute of Technology वह संस्थान है जिसके वैज्ञानिकों ने बिना प्रोपेलर अथवा जेट टरबाइन का हवाई जहाज निर्मित किया है। फिर देखें नेक्स्ट है, वह भारतीय शहर जहां हॉकी विश्व कप 2018 का उद्घाटन किया गया तो भुवनेश्वर, भुवनेश्वर उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा की कैपिटल है आपकी भुवनेश्वर, तो वहाँ हॉकी विश्व कप 2018 का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट है, United Nations Office on Drugs and Crime UNODC द्वारा जारी वर्ष 2017 की अध्ययन रिपोर्ट में प्रतिदिन इतनी महिलाओं की हत्या किए जाने की बात कही गई है। कितनी महिलाओं की? 137 137 फीमेल की जो आपके रिपोर्ट दी गई है 2017 की United Nations Office on Drugs and Crime के प्रतिदिन इतनी महिलाओं की हत्या किए जाने की बात कही गई है, ठीक है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप पर जिस आदिवासी जनजाति द्वारा एक अमेरिकी नागरिक की हत्या कर दी गई है उस जनजाति का नाम क्या है? तो सेंटिनल। सेंटिनल उस जनजाति का नाम है जिसमें अंडमान निकोबार द्वीप पर आदिवासी जनजाति द्वारा एक अमेरिकी नागरिक की हत्या कर दी गई है। फिर देखिए नेक्स्ट है, नासा का वह यान जिसने मंगल ग्रह की सतह पर सफलतापूर्वक लैंडिंग की है तो कौन सा है? इनसाइट। इनसाइट नासा का वह यान है जिसने मंगल ग्रह की सतह पर सफलतापूर्वक लैंडिंग की है। फिर देखिए नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट है, भारत का अगला मुख्य चुनाव आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो सुनील अरोड़ा। सुनील अरोड़ा को नियुक्त किया गया है भारत का अगला मुख्य चुनाव आयुक्त। इसके पहले कौन थे? तो ओपी रावत, ओम प्रकाश रावत थे मुख्य चुनाव आयुक्त। अब किसे कर दिया गया है? सुनील अरोड़ा को। फिर देखते हैं नेक्स्ट, जिनका कार्यकाल आपके एक दिसंबर से समाप्त हो गया था ओम, ओम प्रकाश रावत का, तो अब नेक्स्ट आपके मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा।
नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को जितने विकेट से हराकर चौथी बार महिला टी ट्वेंटी विश्व कप खिताब जीता है, कितने विकेट से? आठ विकेट, एट विकेट से हराकर ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को चौथी बार महिला टी ट्वेंटी विश्व कप खिताब जीत लिया है। नेक्स्ट है फिर कि भारत के स्टार स्टार शटलर समीर वर्मा ने 25 नवंबर 2018 को जिस देश के लू ग्वांगजू लू ग्वांगजू को हराकर लगातार दूसरी बार सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है, तो कहाँ के हैं ये? चीन के हैं। चीन के हैं लू ग्वांगजू, जिन्हें हराकर दूसरी बार सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है भारत के star shuttler Sameer Verma. Next है स्वीडन के एक स्कूल में जिस कक्षा के पाठ्यक्रम में मी टू मी टू अभियान को शामिल किया गया है, तो किसमें? नौवीं कक्षा नौवीं कक्षा के पाठ्यक्रम में मी टू अभियान को शामिल किया गया है स्वीडन के एक स्कूल में। फिर देखिए नेक्स्ट है, जिस देश के ऑलराउंडर एलिस पेरी ने अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में हंड्रेड विकेट लेने वाली दूसरी गेंदबाज बन गए हैं, तो कौन से? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के हैं एलिस पेरी, जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में हंड्रेड विकेट लेने वाली दूसरी गेंदबाज बन गई हैं। फिर देखें नेक्स्ट है, वह राज्य सरकार जिसने अयोध्या में दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी 182 मीटर से अधिक ऊंचाई वाली दे, हिंदू देवता राम की प्रतिमा स्थापित करने की योजना जारी की है, तो कौन सी सरकार है? उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यह योजना जारी की गई है। ठीक है, सबसे ऊंची प्रतिमा आपकी वर्तमान समय पर कौन है? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, जो जिसकी आपकी हाइट क्या है? 182 मीटर है। तो इससे अधिक ऊंचाई वाली हिंदू देवता राम की प्रतिमा स्थापित करने की योजना जारी की है आपके यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, फिर देखिए नेक्स्ट है, उत्तराखंड कैबिनेट ने जिस शहर में स्थित जॉली जाली ग्रा, ग्रांट एयरपोर्ट का नाम दिवंगत पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखने के प्रस्ताव पास किया है, तो किस शहर में? देहरादून में। देहरादून में जॉली ग्रांट एयरपोर्ट का नाम दिवंगत पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखने का प्रस्ताव पास किया है। ठीक है, उत्तराखंड कैबिनेट के द्वारा। नेक्स्ट है, वह स्थान जहां भारत और चीन का विशेष प्रतिनिधियों की वार्ता का ट्वेंटी वनवा दौर संपन्न हुआ, कौन सा वह स्थान है जहां भारत और चीन का विशेष प्रतिनिधियों की वार्ता का दौर संपन्न हुआ है? ट्वेंटी वन नंबर का तो चेंगडू, चेंगडू चीन में यह संपन्न हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट है, पाकिस्तान तक का वह स्थान जहां तक भारत के डेरा बाबा नानक से गलियारा बनाया जाएगा, तो कौन सा? करतारपुर। करतारपुर पाकिस्तान का वह स्थान जहां तक डेरा ना, बाबा नानक से गलियारा बनाया जाएगा। ठीक है, करतारपुर वह स्थान है।
नेक्स्ट है अरण्य महासागर छाया मत छूना मन नामक उपन्यासों के लेखक जिनका हाल ही में निधन हो गया है, तो कौन है? हिमांशु जोशी। तो इंपॉर्टेंट बन सकता है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। अरण्य महासागर छाया मत छूना मन, ये नामक उपन्यास किस लेखक के हैं, इस तरह से क्वेश्चन आपके क्रिएट हो सकता है। तो किसके हैं? हिमांशु जोशी, जिनका हाल ही में निधन भी हो गया है। तो आरबी सीरीज में आप ये भी जरूर याद रखें। फिर नेक्स्ट है वह भारतीय महिला मुक्केबाज जिसने छठा विश्व चैंपियनशिप स्वर्ण पदक जीतकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है, तो कौन है? Mary Kom. Mary Kom वह भारतीय महिला मुक्केबाज है जिसने छठा विश्व चैंपियनशिप स्वर्ण पदक जीतकर विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। ठीक है, नेक्स्ट है वह भारतीय शहर जिसका चुनाव संयुक्त राष्ट्र ने वैश्विक सतत शहर 2025 कार्यक्रम के लिए किया है, तो कौन सा? नोएडा। नोएडा है वह भारतीय शहर जिसका चुनाव संयुक्त राष्ट्र ने वैश्विक सतत शहर 2025 कार्यक्रम के लिए किया है। ठीक है, नोएडा। नेक्स्ट है वह संस्था जिसके द्वारा कहा गया है कि पृथ्वी के वातावरण में ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गई है। कौन सी संस्था है? अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा यह कहा गया है कि पृथ्वी के वातावरण में ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गई है। ठीक है, तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस CURRENT AFFAIRS के, जो आपके वन वीक के थे। जितने भी आपके इंपॉर्टेंट थे सभी इसमें इंक्लूड किए गए हैं। तो अगर आपको क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगे हों तो लाइक ज़रूर करें वीडियो को और शेयर करें अपने सभी दोस्तों को, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिल जाया करे लाइव क्लास का और अन्य अपडेट का। साथ में आप चैनल में जाके कम्युनिटी जरूर चेक करते रहें, उसमें आपके लिए क्वेश्चंस क्रिएट किए जाते हैं, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आप ज़रूर आंसर दें और सभी तरह की अपडेट आपको उसमें दी जाती है। ठीक है, तो ज़रूर विजिट करें एक बार। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.